Hello students, welcome back to physics class. बच्चे हमने लास्ट क्लास के अंदर कहाँ तक कर लिया था, कोई बता सकते हैं? मैं बता देती हूँ। हमने Failure of Classical Theory कर रहे थे जो photoelectric effect को एक्सप्लेन करने में फेल हो गया था, यानी कि क्लासिकल थ्योरी photoelectric effect को एक्सप्लेन करने में फेल हो गया था। उसकी फर्स्ट एजम्पशन हमने पूरी कंप्लीट कर ली थी, ठीक है। फर्स्ट एजम्पशन हमारी ये थी कि उन्होंने ये कहा था कि जो मैक्सिमम वेलोसिटी है वो इंटेंसिटी के इंक्रीज़ होने से इंक्रीज़ कर रही होगी, ठीक है, लेकिन ऐसा नहीं था। तो हमने ये कॉन्ट्रडिक्शन में बता दिया कि ऐसा नहीं होता, क्योंकि एक्सपेरिमेंटली उन्होंने ये कहा था कि जो मैक्सिमम वेलोसिटी है वो फ्रिक्वेंसी पे डिपेंड करती है, आपकी इंटेंसिटी के ऊपर जो आपकी आ रही है किसी भी लैंप वगैरह से उस पर डिपेंड नहीं करती है, है ना। अब नेक्स्ट हमने इसके अंदर देखा था, नेक्स्ट हमने ये देख लिया था कि जो हमारी थ्रेशोल्ड फ्रिक्वेंसी का केस था, हमने ये कहा कि कोई भी आपका मेटालिक सरफेस है उसके ऊपर पर्टिकुलर जो फ्रीक्वेंसी है उसको जब इंसिडेंट करते हैं तो ही हमारी क्या हो रही थी, वहाँ से फोटो इलेक्ट्रिक जो इलेक्ट्रॉन्स है वो हमारे एमिट हो रहे थे, लेकिन उसका एक्चुअल वाला कोई प्रूफ इनका क्लासिकल थ्योरी जो है वो नहीं दे पाई थी, ठीक है। फिर थर्ड हमने ये कहा कि जो हमारी इंटेंसिटी ऑफ इंसिडेंट रेडिएशन है उसके आ, क्यों नहीं दे पाया, वो इसलिए नहीं दे पाया क्योंकि ये थ्योरी हमारी ये कह रही है क्लासिकल थ्योरी के अकॉर्डिंग कि जो आपकी इंटेंसिटी है इंसिडेंट रेडिएशन की वो मेरी किसके उस पर एक पर्टिकुलर इंटेंसिटी के ऊपर ही ये स्टार्ट हो रही थी, ठीक है। ये इंटेंसिटी को लेके चल रहा है, फ्रिक्वेंसी का मैटर नहीं लेके चल रहा है, इसीलिए ये फ्रीक्वेंसी को एक्सप्लेन ही नहीं कर पा रहा, ठीक है। तो आप इसको लिख लीजिए, the existence of the existence of nu naught लिख दो थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी को, the existence of threshold frequency for a metal और given surface can't be explained by this theory as this theory, कौन सी theory, classical theory, as this theory expects that with increase of intensity, with increase of intensity, intensity of incident radiation, the photoelectric emission should start at any particular intensity. ये भी क्या है, एक कॉन्ट्रडिक्शन ही तो है, क्योंकि वहाँ ये कहा गया था कि वो किस पे डिपेंड करती है, फोटो इलेक्ट्रॉन अगर इजेक्ट करना है तो वो एक पर्टिकुलर फ्रीक्वेंसी पे डिपेंड करता है, और इन्होंने उस इंटेंसिटी को सोच के बैठे हैं ये, क्योंकि वेलोसिटी किससे बढ़ा रहे हैं ये, इंटेंसिटी से, तो इसका मतलब ये रिजल्ट भी क्या हो गया फिर, कॉन्ट्राडिक्टिव हो गया इनका, ठीक है। थर्ड, इन्होंने ये कहा था कि जो हमारे पास इंटेंसिटी हम लेके चल रहे हैं ना, वो जो मतलब photoelectric effect है वो इंस्टेंटेनियस प्रोसेस है, लेकिन इन्होंने ये कह दिया कि जो हमारा photoelectric effect है वो इंस्टेंटेनियस वगैरह उसके बारे में तो ये एक्सप्लेन ही नहीं किया, ठीक है। तो ये कहोगे the instantaneous nature of photoelectric emission can't be, can't can नहीं, मेरे ख्याल से पास्ट की बात है ना, तो आप कुड लगाओ इसकी जगह, could not, यहाँ पे भी कांट नहीं could not, क्योंकि वो एक्सप्लेन कर ही नहीं पा रहा और पास्ट में भी उसको एक्सप्लेन नहीं कर पाया था, ठीक है। Could not be explain by classical theory, ठीक है। अब कौन आया, अब आया आइंस्टीन, ठीक है। आइंस्टीन ये जो किया था एक्सपेरिमेंट वो हर्ट्ज ने किया था। कब किया था हर्ट्ज ने? 1887 के अंदर, ठीक है। अब 1905 में आइंस्टीन आए। आइंस्टीन ने क्या किया कि जो हमारे पास एच न्यू जो हम इसके ऊपर फॉल करवा रहे हैं, उन्होंने ये कहा कि आप ना बात जो कर रहे हो वो इस बारे में कर रहे हो कि ये हमारे पास सरफेस है, यहाँ जितनी भी एनर्जी गई थी ना उसको सारी को सारी को इलेक्ट्रॉन को एमिट करवाने में लगा दिया, ठीक है। लेकिन ऐसा नहीं होता। उसने ये कहा कि इसको दो वे से यूज़ करो। एक वे तो क्या हो गया, वर्क फंक्शन की तरह काम करेंगे, यानी कि इसको इजेक्ट करने में, और दूसरा इसको क्या करवाएगा, मूव करने में काम करवाएगा, यानी कि उसकी वेलोसिटी को देगा। तो इसका ये जो एच न्यू वाला पार्ट है, जो ये वाला है, ये दो एनर्जी के अंदर काउंट हो रहा है, ठीक है। उससे फिर इसको एक्सप्लेन किया था इन्होंने। तो आप लिखिए यहाँ पे नेक्स्ट हेडिंग डाल लीजिए, Einstein's equation of photoelectric effect, Einstein equation of photoelectric effect, ठीक है। हम अब क्या कह रहे हैं, आइंस्टीन की इक्वेशन बता रहे हैं। किसने कब बताई थी? आइंस्टीन ने बताई थी 1905 के अंदर। तो लिखिए, in 1905 Einstein suggest that when a photon of energy h nu falls on a metal surface, its energy is used in two ways. उसकी एनर्जी किसमें हो रही है? दो वे में यूज़ की जा रही है। मैंने अभी बताया कौन कौन से वे के अंदर यूज़ की जा रही है। एक वे तो वो यूज़ कर रहा है कि ये इसको इजेक्ट कर रहा है, ठीक है, यानी कि आधी तो यहाँ यूज़ की गई, फिर ये इजेक्ट होके यहाँ आ गया तो इसको मूव करवाने के लिए, यानी कि मैक्सिमम वेलोसिटी के साथ मूव करवाया, तो दो पार्ट्स में उसने उस एच न्यू को यूज़ किया है, ठीक है। तो यहाँ लिखो, a part of it is equal to work function, ठीक है। वर्क फंक्शन क्या होता है कि कितने उससे एनर्जी से हमने उस इलेक्ट्रॉन को एमिट कर दिया, ठीक है। And other part is used in, या यूज्ड इन नहीं, is given to photo electron as its maximum kinetic energy, ठीक है। तो एक पार्ट तो हमने वर्क फंक्शन और एक पार्ट इसका किसको दे दिया, आपके मैक्सिमम काइनेटिक एनर्जी को दे दिया, ठीक है। तो इसका मतलब हमारी जो एनर्जी थी वो कितनी थी, एच न्यू। एच न्यू दो पार्ट में आपकी डिवाइड हो गई, दो कौन सा हो गया, एक तो वर्क फंक्शन हो गया, एक आपकी मैक्सिमम काइनेटिक एनर्जी हो गई, यानी कि वी मैक्स का स्क्वायर हो गया, ठीक है। यहाँ से क्या कर सकते हैं हम, एक बात तो यहाँ से ये कह सकते हैं कि जो हमारे पास हम इसके ऊपर इंसिडेंट करवा रहे हैं रेडिएशन, ठीक है, न्यू नॉट से अगर आपकी लेके चल रहे हैं, ठीक है, तो ये कितना हो जाएगा, अगर न्यू ही, अ, उसकी फ्रीक्वेंसी और न्यू नॉट को हम उसके इक्वल मान रहे हैं तो ये दोनों आपस में क्या हो जाएगी, सब्ट्रैक्ट हो जाएगी, क्योंकि ओमेगा नॉट ही क्या है हमारी वाली फ्रीक्वेंसी उसमें है, ठीक है। ये वेलोसिटी क्या हो जाएगी हमारी इस टाइम के ऊपर जीरो हो जाएगी। तो मैं पहले लिखवा देती हूँ, फिर आपको पता चल जाएगी ये बात मैं क्या बोल रही हूँ। When The frequency, या फिर सीधा यही लिख दो ना कि न्यू न्यू नॉट के इक्वल हो जाएगा तो आपकी जो वेलोसिटी है वो मैक्सिमम आ जाएगी, ठीक है। तो अगर ये मैक्सिमम देनी है तो ये क्या कितना हो जाएगा, इसका ज़ीरो वैल्यू हो जाएगी, क्योंकि ओमेगा नॉट क्या होता है, एच न्यू नॉट होता है, ठीक है। मैं बता देती हूँ इसके अंदर ओमेगा नॉट जो होता है ना वो एच न्यू नॉट होता है, ठीक है। और आप ये कह रहे हो न्यू न्यू नॉट के इक्वल ही है, तो एच न्यू नॉट को जब मैं इधर लेके जाऊँगी तो न्यू न्यू नॉट के इक्वल है, तो एच न्यू माइनस में एच न्यू कितना हो जाएगा, जीरो। तो half M V square is equal to zero के इक्वल हो जाएगा। इसका मतलब वी मैक्सिमम भी कितना है, जीरो। तो सीधा ऐसे लिख दूं कि हमारे पास जो वी मैक्सिमम है is equal to zero if nu is equal to nu naught. तो अगर न्यू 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 नॉट के इक्वल हो गया तो वी मैक्सिमम जीरो हो गया, ये जीरो होगी पार्ट और इसको न्यू नॉट लिख सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ से कितना हो जाएगा आपका वर्क फंक्शन की वैल्यू भी पता चल गई है, एच न्यू नॉट के इक्वल होता है, ठीक है। अब इसको इसके अंदर पुट कर दो तो half of M V maximum का स्क्वायर इज इक्वल टू किसके इक्वल हो जाएगा आपका, ये आपका ओमेगा नॉट माइनस में किसके इक्वल हो जाएगा, इसको यहाँ लेके चले जाओ, इसको पॉजिटिव रख रहे हो तो इसको इसका मतलब आप इसको यहाँ लेके गए हो, ठीक है। एच न्यू माइनस में ओमेगा नॉट, ओमेगा नॉट की वैल्यू कितनी है आपकी, यानी कि वर्क फंक्शन की वैल्यू एच न्यू नॉट, तो half of M V max का स्क्वायर आपका किसके इक्वल हो गया, एच न्यू माइनस में न्यू नॉट। तो this is the equation of the Einstein for the photoelectric effect. ये क्या है आपकी photoelectric effect की इक्वेशन है जो आइंस्टीन ने डिराइव की थी, ठीक है। अब करते हैं कि कैसे इसको एक्सप्लेन कर पाए आइंस्टीन, जो उन्होंने पीछे बताया था उसके लिए, ठीक है, यानी कि जो ऑब्जर्वेशंस आई थी उनको कैसे एक्सप्लेन कर रहा है। Explanation of laws of photoelectric emission by Einstein equation, ठीक है। फोटो इलेक्ट्रिक लॉ को एक्सप्लेन कर रहे हैं बाय आइंस्टीन इक्वेशन, ठीक है। कैसे इसको एक्सप्लेन कर सकते हैं, फर्स्ट देखो, ठीक है, कैसे इसको एक्सप्लेन कर सकते हैं। अब यहाँ से देखो, अगर मैंने ये कह दिया कि न्यू मेरा छोटा है किससे, न्यू नॉट से, न्यू मेरा छोटा है न्यू नॉट से, तो इसका मतलब क्या हुआ, अगर मैंने ये ले लिया दो माइनस तीन, इसका मतलब तीन बड़ा है तो यानी कि माइनस का रिजल्ट आएगा। वी मैक्सिमम का स्क्वायर यानी कि वी का square is equal to minus one, तो v is equal to under root of minus one. सबको पता है under root of minus one यानी कि तो आइटा की टर्म देगी, ये तो क्या हो गया आपका इमेजनरी चला गया। तो इमेजनरी में वेलोसिटी कभी देखी है, कभी हुई नहीं, देखोगे कहाँ से। इसका मतलब क्या हुआ कि वो तो केस पॉसिबल ही नहीं है, ठीक है। इसका मतलब इन्होंने क्या प्रूफ कर दिया कि nu is less than nu naught तो पॉसिबल ही नहीं है, नहीं तो एब्रुप्ट क्या हो जाएगी वहाँ पे, यानी कि इमेजनरी वैल्यू किसकी आ जाएगी, वेलोसिटी की, जो कि पॉसिबल ही नहीं है, ठीक है। तो इसको लिख लीजिए यहाँ पे, इसको फर्स्ट इक्वेशन दे देती हूँ, from From first equation, if nu is less than nu naught, then value of velocity is negative and hence it's become imaginary, which is absurd result. So nu minus nu is less than nu naught is not possible. आ गया ना, ठीक है। हम उससे, क्योंकि उन्होंने ये कहा था कि एक जो क्लासिकल थ्योरी है वो ये कह रहा है फ्रीक्वेंसी का तो कोई रोला ही नहीं है, क्यों लेके चल रहे हो, सारा काम इंटेंसिटी से हो रहा है तो इंटेंसिटी से कर दो, है ना। लेकिन हमने ये कहा कि क्यों नहीं है भाई, मैटर करता है फ्रीक्वेंसी, कर रहा, ये आ रहा आइंस्टीन के फॉर्मूले में मैटर कर रहा है फ्रीक्वेंसी, है ना, मैटर कर रहा है तो लो इसको। और यही बात किसने कही थी, उन्होंने हर्ट्स ने कही थी जब उसने अपने लॉ दिए थे भाई फ्रीक्वेंसी एक मिनिमम फ्रीक्वेंसी जिसको थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी बोलते हैं, अगर इसके ऊपर या इसके ऊपर हम कोई रे उसके ऊपर फॉल करेंगे तभी हमारे पास क्या होगा, इलेक्ट्रॉन इजेक्ट होएगा। अगर उस न्यू नॉट थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी से कम की कर दी ना तो कुछ नहीं आना जाना तुम्हारे हाथ में, ठीक है। यही बात उन्होंने कही थी, यही इन्होंने कही, तो इसका मतलब बंदा ठीक था, हर्ट्स भी सही कह के गया था, है ना। नेक्स्ट चलो सेकंड, सेकंड देखो, इन्होंने कहा कि जो हमारी इंटेंसिटी है आपकी इंसिडेंट रेडिएशन की उसको इंक्रीज़ करते हैं तो हमारे जो फोटॉन है हमारे पर यूनिट एरिया उसमें सरफेस के ऊपर वो भी इंक्रीज़ करते हैं। वो कैसे बोला इसने, वो ऐसे क्योंकि जो हमारे पास नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स हैं, ठीक है, ये कहता है कि जितने प्रोड्यूस होंगे वो आपस में क्या करेंगे, कॉलिजन करेंगे, ठीक है। फोटो इलेक्ट्रिक्स जो हैं अपने फोटो इलेक्ट्रॉन्स वो कॉलिजन करेंगे, ठीक है, और वो कॉलिजन हमारे पास क्या होता जाएगा, इंक्रीज हो जाएगा without any increase in the photoelectric, मतलब जो इलेक्ट्रॉन्स वो होंगे उनकी एनर्जी के। तो इसीलिए हम क्या कहते हैं कि नंबर ऑफ फोटो इलेक्ट्रॉन्स भी क्या होते जा रहे हैं हमारे, वो होते जा रहे हैं, ठीक है। तो इसको लिख लो, when intensity of incident radiation increased, number of photo electron increases, ठीक है, ये भी क्या हो जाएँगे हमारे, इंक्रीज हो जाएँगे। थर्ड देखो, थर्ड इसके अंदर क्या कह सकते हैं कि वी मैक्सिमम, अब देखो यहाँ से इसका तो कोई वो है नहीं, ये किस पे डिपेंड कर रहा है, इसके ऊपर डिपेंड कर रहा है। इसका मतलब वी मैक्सिमम किस पे डिपेंड है, पूरा एच पे, तो एच तो कॉन्स्टेंट है और ये दोनों फ्रीक्वेंसी ही हैं, तो इसका मतलब वी मैक्सिमम किसके ऊपर डिपेंड कर रही है, चाहे कोई सी भी फ्रीक्वेंसी ले लो, फ्रीक्वेंसी का डिफरेंस ले लो तो होगी तो फ्रीक्वेंसी, इसका मतलब ये किस पे डिपेंड कर रही है, फ्रीक्वेंसी पे डिपेंड कर रही है, ठीक है। तो फ्रॉम फर्स्ट इक्वेशन हम ये कह सकते हैं कि जो हमारी मैक्सिमम वेलोसिटी है, मैक्सिमम वेलोसिटी वो किस पे डिपेंड कर रही है, न्यू पे डिपेंड कर रही है, इंसिडेंट रेडिएशन उस पे कह दो या फ्रीक्वेंसी पे कह दो। अब हम तो इंसिडेंट रेडिएशन के बारे में बात कर रहे हैं, तो इसका मतलब इंसिडेंट रेडिएशन पे डिपेंड कर रही है, ये तो थ्रेशोल्ड उसमें होगी और ये क्या होगी, इंसिडेंट। अगर इंसिडेंट इससे कम हो गई तो, तो नहीं कर पाएगा, इससे ज़्यादा होगी तो कर पाएगा ये, ठीक है। तो इसका मतलब क्या हो गया, it is clear from, from first equation V max depend on frequency nu of the incident radiation, ठीक है। तो यहाँ से ये पता चल रहा है कि जो हमारी फ्रीक्वेंसी है उसके साथ साथ वी मैक्सिमम इंक्रीज हो रहा है। So here also clear that V maximum increase with frequency increase, ठीक है, ये इसके साथ इंक्रीज करता रहता है। अब यहाँ से देखो कि जो हमारे, हमने यहाँ पे देखो ये कहा था कि जो नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स जो हमारे पास है वो हमारे इंटेंसिटी के ऊपर है। इंटेंसिटी से क्या हो रहा है कि जैसे जैसे वो इंक्रीज करवा रहा है तो हमारे जो कॉलिजन्स हैं वो बढ़ते जा रहे हैं, ठीक है। तो जो कॉलिजन्स हमारे इंसिडेंट फोटॉन और जो इलेक्ट्रॉन जो अपने एमिट हुए थे उनके बीच में अगर उसमें होते हैं जल्दी जल्दी, तो इसका मतलब ये कैसी है, इंस्टेंटेनियस प्रोसेस है, इसके बीच में कोई लैग नहीं हो रहा। इसका मतलब जो लास्ट रूल उन्होंने बताया था वो भी कैसा बताया है, ठीक ही बताया है। तो हम इसके अंदर लिखेंगे fourth point, as the emission of a photoelectron involves collision between incident photon and an electron of metal, और ये लगातार रहेगा, इसीलिए ये कैसी रहेगी, इंस्टेंटेनियस प्रोसेस रहेगी, ठीक है। So photoelectric emission is instantaneous process, ठीक है। तो यहाँ पे हमारा, हमारे पास पूरा का पूरा आइंस्टीन का और फोटो इलेक्ट्रिक का टॉपिक जो है वो कंप्लीट होता है। नेक्स्ट लेक्चर के अंदर हम कॉम्पटन इफेक्ट पढ़ेंगे, ठीक है। Thank you for watching this video and keep sharing with your friends. Thank you.